हर सोही राचाड के क्रियान की आशु के नर्दो जख जाहेंगे सत बातें रवदा दन दन सत गुरुर विदास दिशाख दास गुरु जोई सोहमरी रखिया करें भिगन न लागे कोई दन दन सत गुरु विदा अवन्दो नित सुभशां चर्ण कमल को दंदवत मेरा कोट कोट पर्यां आदरों सत्कारियों गुरु रूप प्यारी साथ समझें और मंच परविराजमान सभी संसायवान कोट कोटन कोट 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 नमन मन गुरु रूप प्यारी साथ समझें मेरी और से भगवानपूर की सवी कमेटी जितने भी मेमरान हैं और सारी संगत को आज के पावन उस्तव के लख लख बदाई गुरु रूप प्यारी साथ समझें आज हम भगवानपूर में संस रोमनी सिर गुरु दाजी महराज के जनवस्तवर पर पहला संसमेलन उना रहे हैं जिसमें आप दूद राज से संगत आई है संसहवान दूद राज से इस पावन ससंग में आए हैं उनका सभी का इस ससंग में आने पर हार दीख स्वागत है जगत गुरु सद्गुर्व दाजी महराज अपनी ट्वित्र द्वाणी में व्यास्थान करते हैं मादो अवित्या हित्की बेग दीप मलीन जगत गुरु सद्गुर्व दाजी महराज उस प्रम्प्तरा फ्रमात्मा के आगे अंकी करते हैं कि एप प्रभु जी आप से पिछड़ करकर इस जीव में द्वैट भावना अगी है और माया रूपिक पर्दा इसके उपर ऐसा चागया है कि आपने आप में और आप में भेट समझने लगा एप प्रभु जी आपकी बिनास की कैसे गति होगी एप प्रभु जी इसके सोचने समझने की सकती मलीन हो गई म्रिग मीन म्रिंग पतंग कुंचर एक दोस विनास पंच दोस असाद जाने ताकी के तकाद जगत गुरुसत गुरुदाजी महराज पांच विकारों के बारे में बता रहे हैं कि म्रिग मीन और भिंग पतंग और कुंचर हाती में इन पांचों जीओं में सबत सफरस रूप रस गंद इन पांच जीओं में एक एक विश्या के एक एक दोस होता है और अपने दोस एक एक दोस के कार्णिये मर जाते हैं मृत्यू को प्राफ प्रो जाते हैं लेकिन पंच दोस असाद जाने ए प्रभुजी इस इनसान में तो पांचों दोस विद्वान में इसके बचने के कहां तकास की जा सकती है और आगे सिर्गुर्दाजी महराज व्याख्यान करते हैं कि त्रिगत जोनी वाचेत संभव पुन पाप असोच मानुखा उतार दोंडव तो तीही संतिवोच सद्गुर्दाजी महराज मनवता को उप्रेश देते हैं कि तीन खान्यों के जिवों में अंदज उत्वेदर और उद्विपिश इन तीन खान्यों के जिवों में सोचने समझने की सकती नहीं होती है और इनको पुन और पाप का भी कोई पता नहीं होता लेकिन मानुखा उतार दोंडव तीही संतिवोच एक और जनम मिला है जिसको प्राप करने के लिए देवता लोग भी तरस्ते हैं क्योंकि मनुष्य देई बड़ी ही दुर्लव है बड़े बाग भी मानुख देई पावा सुर्णर दुर्लव तब संक ग्रंत निगावा पावम धाम मोक्स कर द्वारा पाईन अजेही पर लोग सुर्णर तुल्सिताज जिव एक्षान करते हैं इस देही को प्राप्प रने के लिए देवता लोग भी तरस्ते हैं और सारे संत महापूर्दों ग्रंत भी भुकार भार कर कहते हैं संत महापूर्दों के दूए लेकर अपनी मुक्तिका सादन नहीं कटेasant और फिर उन्हें गल्थ वैस्नों में पढ़ जाते हैं जो है बड़े गुरुबाग्य की बातवा है और आगे से गुटाजी महाराज वेक्षान करते है कि इन विश्यों से बजने का उपए एक ही है रविदास, उदास, तजभरम, तपन पब गुरुग्यान, भगत जन भैहरन, परमनन परूनिनान सद्गुरुबाजी महाराज वेक्षान करते हैं कि इन विश्यों का दास, रविदास, बड़े विचार से वेक्षान करता है कि गुरु, सभी भ्रमों को छोड़ कर, रविदास, उदास, तजभरम, तपन पब गुरुग्यान, और जो गुरु ने हमेरे नामदान बक्षा है, जो सब्द हमारे कान में कहा है, अभी गुरु की व्यक्षान करके हमारे गुरु फ्रेमी गए हैं, हमें जो गुरु उताता है, उस रास्ते पर चलना चाहिए, तपन तब गुरु ग्यान, जिसने गुरु के ग्यान को अपने हिर्जय में विसा लिया है, उसको प्रमान प्रमात्मा जिरूर मुप्री दिलाएंगे, और इस जनम बरण से छुटकारा अवस्या को मिलेगा, तो मैं समय रहते हैं, संत्वा फुर्दों की सर्ण में जाकर, नाम की दिख्या लेनी चाहिए, और अपने जीवन को सब्स बनाना चाहिए, परमपारस गुरु भेड़िये, पुरु लिकत लाड़, उन मन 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 हीन मिले, फुटकत बजर कपाड़, जब परमपारस गुरु म बिल जाते हैं, तो ऐसी से को अपने समान बना लेकते हैं, और उसके सभी द्वार फुल जाते हैं, और उसके आवा कामन के सभी रास्ते सरल हो जाते हैं, तो नहीं सब्सक्तों के साथ हम अपने रसना को गुरांदोंगा, और दास के मुख से कोई कल सब निखल निखल गया ह बहुत बहुत धन्यवार यह तो हमारे बीच में संद्धाजी देरा तंद्धवाड़ी से जिनर्गुर महाराजी की पान पित्रबाणी पढ़ करके सा संगत को अगावी जीमन के लिए हमें जिताया और पूर महाराजी के बताय है महाराज पर चलने का संद्धिया तो संत महापूरस जितने में संत महापूरस आज इस संत महापूरस में पहुंचे हूं उनके सिरी चलनों में नमन करते हुए और परमसंशी रोमनी सद्धुरु सिवादाजी महाराज जिनके फिवाड़ी के माधम से आज गुरु महाराजी के स्पाउन ससंग संसमेलंग है अने का मौका मिला उनके भी सिरी चलनों में नमन करते हुए आज सासन जी का धन्यावाद आपके दर्शन हुए प्यारी सासन जी आज संसार में नाम बहुत तो परचार हो रहा है और नाम जो बिना है भी कुछ नहीं उपर जो मंचपर विराजमान संसाहिवान है जो गुरु है उनका सासन पर बड़ा अनुकर्ण है क्यों नामगान के माधम से हमारे समाज को जोड़कर उनको नरक के गर्थ से निकालकर स्वरक्यों दे जा रहे हैं तो ऐसे संद महापुर्थों का हमें त्रेणी होना चाहिए हाँ भाई सत्गुरुपद को बंदना हाँ सत्गुरुपद को बंदना रिकोड़ आप जमान भाई जितियस रब को बंदना और सवा समागम संत संतन के परताब से दुगट जा विगन यनंत ये पर्मपिता पर्मात्मा मेरे दुख बंजन जगदीश शुरी सिवादास सत्गुरु मेरे नाम किया बक्सीश बाई नाम नाम तो सब कहें और नाम नजान सार नाम जनान जान आतो उत्परे भव से पार नाम के बहुत चर्चा है इस नाम के पिना संसार में कुछ भी नहीं है प्यारी साथ संगर जी उत्तम और स्रेष्ट नाम नाम तो सब स्रेष्ट है लेकिन उत्मों में उत्तम नाम संत सिरुमनी उत्तिक उर्वदास जी महाराजा ने प्रकर मुप में इस निजार को दिया है इससे पहले भी नाम था आगे भी नाम रहेगा लेकिन कुछ संतों ने नाम को अपने हमने तरीके से दिया है किसीने ओम, किसीने राम किसीने किसन के रूप में किसीने हम के रूप में किसीने तोंं के रूप में तो नाम अनेक प्रकार के देकर संत जो है न इस जीम को उसे और लगाते हैं लेकिन संत सिरुमनी स्री भुकदास जी महाराज ने उस प्रमेश्वर के नामined नो एक ऐसे रूप में प्रकर किया है जो विज्ञानात्मक है तो हमारे जितने भी संतु हुए है भारत वर्त के अंदर वो सारे सर्मन संस्क्रिती के संतु हुए दो संस्क्रिती धार्मी गुरूप से इस क्षेतर में काम कर रही है एक सर्मन संस्क्रिती है और दूसरा वैशन अप संस्क्रिती एक बहिर मुक्ति बख्टी का परचार करके परमात्मा के ओर ले जाती है और एक सीधी सरमन संस्क्रिती है जो नाम का अधार लेकर परम्पिता परमेशो का मिलान करते हैं जिसे हम सब्ध भी कह दें लेकिन इसका अभी उजागर ने हुआ इसका अगर आपको ज्ञान प्रापत करना है तो गुरु महराजी के दो गरंथ है संत्रैदास परवर और एक और गरंथ है संत्रैदास बेरक गरंथ है जहां से आप जिसने वो गरंत पड़ लिया और उसको सर्वन मनन निद्यासन कर लिया उसको कोई गरंत प्रूडने के जोट नहीं है लेकिन वो प्रापत नहीं है नहीं हमारे हाँ एरियम के मैंने कहीं देखा ही नहीं पieseंग उसमें जीव से लेकर इस्वर तक पेंड नेकर बर्मंट तक संपोन दिया है एद में यह सबस्याजसने के जहां से हैं की सबसरे सिरिस्थी रची है तो पहिछ तो शौедь सबस से हुद्वत्वत्प्ति शमूर कुछ है लेकिन सबद जानने रहे हैं कि सबद कहां से जाना जाता है सब्द भीवेक की संतों से जानने तो पहरे साथ संगा जी जो नाम है चारो सादम चमने बचारो सादम चमने और जगत दिली बुल जारे सब्द गुरु हमरा जानने में जिसका संता है वीवेक वेड़ा इकट संता हो पचाना इन चारो सादम का जाना किसी देधारी सब्द गुरु से जाना जिस गुरु के पास जिस संत के पास चार सादम का ज्यान नहीं है वो पूर्ण सत्गू नहीं होते हैं वो इस जीम का तल्यान नहीं कर जिए चार सादल का जान होना जुरूरी है विवेक किसे कहते हैं जी विस्वर की एक्ता का नाम विवेक है आतमर प्रमात्म के नाम एक्ता का विवेक है और सुल्ग और सब्द के मेल का नाम विवेक है अगर किसी को फूल और सब्ल का दूलेट नहीं है तो गुरू बद किस रहने भी नहीं आ दिया फिर वो आप तो डूपे हैं जो अपने जिनको नाम देते हैं वो भी डूपे दूप जाते हैं तो प्यारे साथ संगय जी महाना जी आज हमारा समाज बहुत थोला है हमारे समाज को कुछ नहीं बतात ये समाज की सोर जा रहा है कुछ नहीं बतात इसको certains रास्ता दिखाने की जूरत है अज हम देते हैं हम किस नाम में उस परमात्मा का की खोच कर रहे हैं विदासी महाराज की बाणी को भी समझते उनकी बाणी को सुम्झेना बहुत जोगी है अरे उन तो एक एक दो अक्सर में ही सारा रोणा काड़ दिया आत्मार परमात्मा का तो फिर कहां डूरते फिरे हैं ना वो पूजा में, ना मंदिर में, ना जंगलों में, ना कहीं बाहर हैं, ना ही अंदर हैं, वो तो अंदर और बाहर दोनों हैं। ना के सामने जुरू रखना चाहिए। के सामने ज क्रेंग sì हैं, बाहर हैं, न बाहर हैं। हिए not कि पिता हैं, ना मंदिर में, भुघर। या करता हैं, ना करता हैं, रही हैं, ना मंदिर। झाल झाल